सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों।
तो दोस्तों आपका vehicle loan खत्म हो चुका है, फिर भी आपकी RC book पे finanace company का नेम आ रहा है, तो उस कंपनी का नेम आप रिमूव कैसे कर सकते हो? जी हाँ, hypothecation टर्मिनेशन आपको कैसे करना है उसका सारा प्रोसेस मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले गूगल में टाइप करना है सारथी परिवहन, परिवहन डॉट जी ओ वी डॉट की इनकी वेबसाइट पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको online सर्विसेज में व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना state सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप state सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आप choose option to avail service के नीचे vehicle registration number select करना है। यहाँ पर आपको अपना व्हीकल नंबर है वो फिलअप करके प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और यहाँ पर अभी आपको ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है। देखो यहाँ पर लिखा है टर्मिनेशन डुप्लीकेट RC वाला, तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। अभी यहाँ पर आपको अपना चेजिस नंबर है उसके लास्ट फाइव डिजिट है वो यहाँ पर आपको डालने हैं और वेरीफाइड डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करने हैं। तो दोस्तों आपकी डिटेल्स यहाँ पर कुछ आएगी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ओटीपी वेरिफिकेशन करना होगा और ओटीपी वेरिफिकेशन आप RC book में जो mobile number है उससे भी कर सकते हो और अपने आधार कार्ड से भी कर सकते हो। मैं पहला वाला ऑप्शन चूज़ कर रहा हूँ, RC book में जो mobile number है, तो यहाँ पर आपको अपना mobile number है वो शो होगा। तो अभी ओटीपी के लिए हमें जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। रजिस्टर mobile number पे एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पर हमें जो एंटर ओटीपी वाला ऑप्शन है यहाँ पर हमें ओटीपी डाल देना है। फोर डिजिट का ओटीपी आएगा। नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हो बहुत से ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है वो सिलेक्ट करना है टर्मिनेशन ऑफ hypothecation. जैसे आप क्लिक करते हो तो इस तरह का पोर्टल आपको शो होगा। दोस्तों यहाँ पर अभी हमें क्या करना है, नीचे यहाँ पर टर्मिनेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो आपको यहाँ पर एक डेट डालना है। जो एनओसी आपको इश्यू हुआ है वो डेट आपका एनओसी में देख के यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। दोस्तों एनओसी डेट आपको सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर मतलब कि सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर से यहाँ पर यस पे क्लिक करना है और नीचे सेव वाले ऑप्शन पर फिर से क्लिक कर देना है। तो नीचे आपका hypothecation टर्मिनेशन डिटेल आ जाएगा और यहाँ पर आपका डेट भी एनओसी का आ जाएगा दोस्तों। तो अभी हमें नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देखो स्मार्ट कार्ड, एक न्यू स्मार्ट, स्मार्ट कार्ड भी आपको मिलेगा, तो उसके टू हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करने होंगे। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले नीचे सेव एज ड्राफ्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो देखो आपका एप्लीकेशन है वो जनरेट हो चुका है दोस्तों। एप्लीकेशन नंबर आपको सेव कर लेना है। यहाँ पर हमें ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अभी हमें पेमेंट करना है, तो पेमेंट करने के लिए नीचे आए है रीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
और यहाँ पर कंफर्म डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। देखो यहाँ पर पेमेंट का पोर्टल भी शो हो रहा है। फिर से यहाँ पर I accept वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है तो आप आ जाओगे सीधा यहाँ पेमेंट डिटेल्स में। तो दोस्तों जैसे हम पेमेंट करते हैं वैसे यहाँ पर आपको अपना पेमेंट करना है, जैसे इंटरनेट बैंकिंग, डेबिट, क्रेडिट या फिर यूपीआई से भी आप अपना पेमेंट है वो कर सकते हो। पेमेंट हो जाने के बाद दोस्तों सीधा आप यहाँ पर आ, आ जाना है। यहाँ पर आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, तो डॉक्यूमेंट अपलोड वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो दोस्तों तो यहाँ पर देखो I agree वाले ऑप्शन पर टिक मार्क करना है नीचे। तो अभी सीधा आप डॉक्यूमेंट अपलोड वाले ऑप्शन पर आ जाओगे। दोस्तों इतने डॉक्यूमेंट्स है वो आप आपको अपलोड करने हैं। फॉर्म 35 है, पीयूसी है, आरसी है। तो यहाँ पर मैं जो पहला है फॉर्म 35 वो सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको स्पेस नहीं रखना है अपने फाइल फॉर्मेट में, ठीक है। तो इसको मैं अपलोड कर देता हूँ। ओके, अपलोड हो चुका है। अभी नीचे अपलोड पे फिर से वापस क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर I agree पे क्लिक करना है और ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप ओके पे क्लिक करोगे तो व्यू डॉक्यूमेंट में एक आई का सिंबल आ जाएगा, इसका मतलब ये अभी अपलोड हो चुका है। उसी तरह से मैं पीयूसी भी अपलोड कर देता हूँ, ओके। और इस तरह से दोस्तों आपको फिर से यहाँ पर अपलोड पे क्लिक करना है और ओके पे क्लिक करना है, तो ये भी डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से अभी सारे डॉक्यूमेंट्स है जो यहाँ पर रिक्वायर्ड है वो आपको यहाँ पर अपलोड कर देने हैं, ठीक है। अपलोड करने के बाद प्रोसीड फर्दर वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो एक प्रोसेस हो चुका है दोस्तों। अभी यहाँ पर प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर करते हो आपको एक प्रिंट रिसिप्ट मिलेगा जो आपने पेमेंट किया उस रिसिप्ट को। तो यहाँ से प्रिंट पे क्लिक करके इसको आप डायरेक्ट प्रिंट भी कर सकते हो और सेव एज पीडीएफ करके अपने पीसी में सेव भी कर सकते हो। अभी फाइनल सबमिशन में आना है दोस्तों। यहाँ पर स्टेप थ्री में आपको फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपका एप्लीकेशन है वो सबमिट सक्सेसफुल हो चुका है दोस्तों। आरटीओ जाने की ज़रूरत नहीं है, application is under process RTO. अभी इसका स्टेटस देखना है तो कैसे देखना है, तो होम पे क्लिक करना है, यहाँ पर आ जाओगे सीधा आप। अभी फिर से vehicle registration नंबर पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पर आपको अपना व्हीकल नंबर फिलअप करना है, नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर स्टेटस में नो योर एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर है वो फिलअप कर देना है, नीचे कैप्चा फिलअप करना है और यहाँ पर अभी नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्टेटस शो होगा, जो भी आपके RC book का स्टेटस होगा यहाँ पर शो होगा। तो ट्रैक हिस्ट्री वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो आ रहा है pending at H P T verification. यहाँ पर देखो वेरीफाई हो चुका है, लेकिन स्टेटस में अभी नॉट स्टार्टेड आ चुका है, आ रहा है, क्योंकि अभी भी हमने अभी ही हमने ये किया है इसीलिए ये आ रहा है। तो यहाँ पर अभी जो भी आगे स्टेटस होगा वो आपको यहाँ पर देखते रहना है।
उसके बाद जो स्मार्ट कार्ड है वो अप्रूव हो जाने के बाद आपके घर पे बाय पोस्ट है वो भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना hypothecation टर्मिनेशन है वो कैंसिल कर सकते हो और एक न्यू स्मार्ट कार्ड मतलब कि न्यू RC book मंगवा सकते हो।
तो दोस्तों इस तरह से आप अपनी RC book में finanace company का नेम है वो रिमूव कर सकते हो बहुत ही ईजीली। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching.